दोस्तों ये है हमारे पास POCO F1 और इसमें मैं यूज़ कर रहा हूँ OnePlus 8 का पोर्ट Oxygen OS 11 जो कि Android 11 के साथ आता है। बहुत सही रोम है यार, बैटरी बैकअप बहुत सही दे रहा है और फीचर्स पूरे OnePlus के पूरे वर्किंग कंडीशन में है और सबसे अच्छी बात परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा मिल रहा है। इस रोम को कैसे इंस्टॉल करते हैं, फीचर्स, बैटरी बैकअप, परफॉर्मेंस सब कुछ डिटेल में बताऊंगा और थोड़े बग्स आने वाले हैं उसको फिक्स करके भी बताऊंगा। तो चलिए लेट्स बिगिन। बात करें फीचर्स की, इसमें एक से एक फीचर्स मिल जाएंगे, एक एक फीचर मैं डिटेल में दिखा देता हूँ। तो जैसे कि हम चलते हैं यहाँ पर बटन्स पे, उसके बाद चलते हैं डिस्प्ले पे। यहाँ पर आपको जो एडवांस पे जाओगे तो यहाँ पे स्क्रीन कैलिब्रेशन सेट कर सकते हो आप, फ्रंट कैम जो अपना ये होता है नॉच हाइड कर सकते हो, vision comfort reading mode enable कर सकते हो, विजन कंफर्ट इनेबल कर सकते हो। रीडिंग मोड में दो टाइप्स मिल जाते हैं, क्रोमेटिक और मोनो इफेक्ट, दोनों भी वर्क परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, डार्क मोड यहाँ पे परफेक्टली वर्क कर रहा है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट फीचर में, एम्बुलेंट डिस्प्ले परफेक्टली वर्क कर रहा है, लेकिन इसे ऑन मत करना वरना आपका बैटरी ज़्यादा डाउन होगा। आप बैटरी स्टाइल रख सकते हो, परसेंटेज दिखा सकते हो, नेटवर्क स्पीड दिखा सकते हो। उसके बाद रोटेशन जो है आप इनेबल कर सकते हो, ठीक है। जब आप कोई मतलब एप्लीकेशन यूज़ करोगे तब ये रोटेट होगा परफेक्टली, ठीक है। और ऑटो रोटेशन नहीं है टोटली, स्क्रीन सेवर रख सकते हो। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में, कस्टमाइजेशन में आप यहाँ क्लॉक सेट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप एंशिएंट कलर सेट कर सकते हो। उसके बाद आप आइकन पैक्स वगैरह सेट कर सकते हो, आइकन्स के कलर चेंज कर सकते हो, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर उनका शेप भी चेंज कर सकते हो। उसके बाद फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हो इसके। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में, साउंड एंड वाइब्रेशन में बहुत सही है, बिल्कुल परफेक्ट, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल अच्छा क्वालिटी का साउंड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको। और यहाँ पर आपको वाइब्रेशन वगैरह देखने को मिल जाएंगे। आप अलग-अलग टाइप के वाइब्रेशन भी सेट कर सकते हो आपके हिसाब से। उसमें बटन्स में चलने के बाद नेविगेशन एंड गेस्चर, तो मैंने बटन्स पे ऑन करके रखा है, तो जो बटन्स होती है हमारी नेविगेशन बटन्स, उन्हें ऑन ऑफ के लिए यूज़ कर सकते हो, गूगल असिस्टेंट ऑन करने के लिए यूज़ कर सकते हो। उसके बाद क्विक गेस्चर में आप यहाँ पर जो अब भी फ़ोन आता है अपने कान के पास रखोगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली उठा लेगा। Three finger screenshot perfectly work कर रहा है, double tap to wake, double tap to sleep perfectly work कर रहा है। इसके बाद एडिट भी कर सकते हो अगर स्क्रीनशॉट निकालते हो तो। तो जैसे आपने देखा डबल टैप टू वेक वगैरह परफेक्टली काम कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं, ऐप एंड नोटिफिकेशन में आप यहाँ पे जो नोटिफिकेशन जो होता है आप अलग अलग टाइप के नोटिफिकेशन यूज़ कर सकते हो। ब्लिंक लाइट आना है कि नहीं, बबल दिखना है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में चले, सिक्योरिटी में fingerprint sensor, fingerprint sensor, screen lock जो है पैटर्न वगैरह और जो फेस अनलॉक है परफेक्टली वर्क कर रहा है। बैटरी में बहुत अच्छी बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। जो आपका Oxygen OS है वो इंटेलिजेंटली जो ऑप्टिमाइजेशन करते रहता है आपके बैटरी को। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट यूटिलिटीज़ में आपको यहाँ पर क्विक लॉन्च वगैरह मिल जाता है। यहाँ पर कोई भी चीज़ आप यहाँ से क्विक लॉन्च के लिए यूज़ कर सकते हो। उसके बाद बात करें हम यहाँ ऐप लॉकर मिल जाता है, पैरेलल ऐप्स यूज़ कर सकते हो। ऐप लॉकर जो ऐप है उसको छिपा भी सकते हो, उसके नोटिफिकेशन को भी छिपा सकते हो। पॉकेट मोड ऑन कर सकते हो इसमें। उसके बाद चलते हैं सिस्टम में। सिस्टम में जाओगे, डेवलपर ऑप्शन में जाओगे और सबसे नीचे जाओगे और यहाँ पर आपको free forms of Windows, enable free forms of Windows इसको ऑन करोगे तो इससे आप जो मी यू आई में ऑप्शन होता है छोटा सा अपन स्क्रीन करके यूज़ करते हैं वैसे इसको यूज़ कर सकते हो। बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, आप चलते हैं अबाउट में और यहाँ पर आपको पूरा डिटेल दिखा देगा, ये देखो। और ये चल रहा है Android 11 पर। सिक्योरिटी पैच थोड़ा पुराना है, 2020 का है, जो 1 नवंबर 2020 का है, तो इसमें थोड़ा बहुत सिक्योरिटी पैच पुराना देखने को मिलेगा, लेकिन रोम बहुत सही है आपको। बात करें कॉलिंग की, अब इसमें चलते हैं। कॉलिंग के सेटिंग्स में जाकर आप स्वाइप अप टू आंसर के लिए यूज़ कर सकते हो, साउंड एंड वाइब्रेशन सेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको कॉलिंग सब कुछ परफेक्टली वर्क कर रहा है, सभी कॉलिंग्स रिकॉर्डिंग मिल जाता है कॉलिंग में आपको। उसके बाद आप ये जो देख रहे हो जो नोटिफिकेशन पैनल है वो सही है, फिंगरप्रिंट सेंसर परफेक्टली वर्क कर रहा है, फेस अनलॉक परफेक्टली वर्क कर रहा है, जी कैम परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर क्लियरिटी बहुत सही देखने को मिली है। उसके बाद एक बार मैं नेट ऑन कर लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ सेफ्टी नेट। जो सेफ्टी नेट है मैजिस्क का वो डिफ़ॉल्टली फेल देखने को मिलेगा, लेकिन आप रूट करके इसमें एक पैच फ्लैश करोगे तो आपका सेफ्टी नेट पास हो जाएगा। और इसे सभी बग्स कैसे फिक्स करना है ये पूरा वीडियो में आखिरी में बताऊंगा, जब हमारा रोम इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा, फ़ोन बूट होने के बाद फिर से बाद में बताऊंगा आपको। अब चलते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस पे। आपको अपने फ़ोन को T W R P recovery या कोई भी कस्टम रिकवरी में बूट करना है। इसकी टी डब्ल्यू आर पी रिकवरी या कोई कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करते हैं इसके रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको इंस्टॉल पे जाना है और इंस्टॉल पे मैं ओ टी जी में रखा हूँ फाइल। इंस्टॉल में जाने के बाद आपको एक रिकवरी इंस्टॉल करनी है जो ओ ओ एफ गैंग की होती है, ठीक है। जैसे ही रिकवरी इंस्टॉल हो जाती है बैक जाना है और अपने फ़ोन को रीबूट टू रिकवरी करना है, ठीक है। एक बार वाइप कर लेना है, फॉर्मेट डेटा कर लेना है क्योंकि हमने नई रिकवरी डाली है इसमें इसलिए, ठीक है। फॉर्मेट डेटा होने के बाद आपको रिबूट टू रिकवरी करना है अपने फ़ोन को, ठीक है। स्वाइप कर देते हैं। अब हमारा फ़ोन रिबूट टू रिकवरी होगा, मतलब फिर से हमारा T W R P recovery open होगा।
तो सिंपली यहाँ पे स्वाइप कर देते हैं, ठीक है। अब थोड़ा ब्राइटनेस में बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखा पाऊँ, ठीक है। इतना होने के बाद हमें चलना है इंस्टॉल पे, ठीक है। सबसे पहले जाना है आपको वाइप पे, ठीक है। सबसे पहले जाना है वाइप पे, एडवांस वाइप पे जाना है उसके बाद, और उसके बाद मैं जो सिलेक्ट कर रहा हूँ सिलेक्ट कर लेना है डाल्विक कैच सिस्टम वेंडर, और इसको स्वाइप कर देना है। उसके बाद हमें फिर से इंस्टॉल बटन पे जाना है और यहाँ पर मैं अपना स्टोरेज सिलेक्ट कर लेता हूँ। मेरा जो रोम है वो OTG में है। उसके बाद ये देखो POCO F1 और ये OnePlus 8, और यहाँ पे आपको सबसे पहले फर्मवेयर की फ़ाइल सिलेक्ट करनी है। उसके बाद ऐड मोर जिप्स पे क्लिक करना है। उसके बाद ये देखो OnePlus 8 इसको सिलेक्ट करना है, रोम है वो। उसके बाद फिर से ok google patch इसको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब उसके बाद फिर से ऐड मोर करना है और आपको एक बार पीछे जाना है, ठीक है। इतना हो चुका ना। अब ये देखो डिसेबल फोर्स इंक्रिप्शन की जो फाइल है उसको भी सिलेक्ट कर लेना और सिंपली स्वाइप कर देना है, ठीक है। क्या क्या सिलेक्ट किया मैंने परफेक्टली देख लिया ना आपने, बिल्कुल वैसे ही सिलेक्ट करके फ्लैश करना है, वरना प्रॉब्लम हो सकता है, आपका फ़ोन बूट नहीं होगा, ठीक है। फ्लैशिंग कंप्लीट होने वाला है हमारा, हो रहा है मैंने भी। अब फ्लैशिंग कंप्लीट जैसे ही हो जाता है, अब आपको क्या करना है, बैक जाना है, सक्सेसफुल लिखा आना चाहिए, ठीक है। सक्सेसफुल हो चुका है, सभी बिल्कुल परफेक्टली इंस्टॉल हो चुके हैं। अब फिर से हमें एक बार वाइप पे जाना है और फॉर्मेट डेटा पे जाना है और यहाँ पे लिखना है वाई एस और राइट बटन पे टिक कर देना है। इससे आपका फॉर्मेट डेटा हो जाएगा। और फिर से बैक जाना है और रीबूट सिस्टम कर लेना है हमें, बैक नहीं जाना है, रीबूट सिस्टम कर लेना है हमें सिंपली। इसके बाद आपका फ़ोन जो है बूट हो जाएगा, थोड़ा टाइम लेगा बूट होने में, लेकिन टेंशन मत लो, आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। और अभी मैं वो बग्स फिक्सिंग के स्टेप्स बताने वाला हूँ, ध्यान दीजिए केयरफुली। तो ये जो बग नंबर वन है, जो सेफ्टी नेट है वो फेल देखने को मिलेगा, तो सेफ्टी नेट को पास करना होगा। सेफ्टी नेट दिखा देता हूँ मैं आपको। तो जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर फेल है, तो सेफ्टी नेट को पास करने के लिए आपको एक पैच इंस्टॉल करना होगा मैजिक से, ठीक है। उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये पैच सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये देखो नीचे सेफ्टी नेट फिक्स करके एक पैच है, इसको सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करने के बाद इंस्टॉल होने के बाद रिबूट कर देना है। ये फर्स्ट फिक्स हो गया। उसके बाद फिर से T W R P recovery में बूट होना है और बैकअप लेना है एक चीज़ का, उसको बूट का बैकअप लेना है आपको। बूट का बैकअप लेके आपको फिर से इंस्टॉल पे जाना है, ठीक है। और एक कर्नल फ्लैश करना है जिसका नाम है जिनॉस कर्नल, जिससे आपकी बैटरी बैकअप इंक्रीज़ हो जाएगी और आपका जो रैंडम रिबूट का एक प्रॉब्लम है वो भी बग फिक्स हो जाएगा इससे। तो इंस्टॉल पे जाना है, जिनॉस कर्नल को सिलेक्ट करना है। ये मैं चला जाता हूँ, POCO F1 कहाँ है, ये देखिए Poco F1, OnePlus 8 और यहाँ पर जिनॉस कर्नल 16.1, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और सिंपली इसको स्वाइप कर देते हैं। इसके बाद आपके फ़ोन को सिंपली रिबूट कर लेना है, ठीक है। बस हो चुका है, आपके पूरे बग्स फिक्स हो चुके हैं। अब परफेक्टली आपका जो रोम है बिल्कुल बहुत बढ़िया चलेगा, best battery backup, best performance, best feature के साथ। अब रिबूट नाउ पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। रिबूट सिस्टम पे क्लिक करने के बाद आपका फ़ोन चालू हो जाएगा।